नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा 8 अप्रैल को पोस्ट कोड 892 से रिलेटेड एक नोटिस जारी किया गया था, जो कि staff nurse की पोस्ट है। तो दोस्तों, इस नोटिस में स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा क्या बताया गया है उसी पे हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों, अगर किसी ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को ऑन कर दें, ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की नोटिस या नोटिफिकेशनें होती हैं वो आपके तक पहुंचते रहें। तो इस नोटिस में देखते हैं कि क्या बताया गया है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा। तो इसमें टोटल 42 कैंडिडेट्स की लिस्ट जो है जारी की गई है hpssc द्वारा। इस लिस्ट को आप चेक कर लीजिए। अगर इस लिस्ट में आपका नाम है तो आपको जो है दोस्तों तीन दिन के अंदर स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर की आपको ईमेल एड्रेस यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, या फिर आपने बाय हैंड या बाय रजिस्टर्ड पोस्ट जो आपको स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में आपका टेंथ और प्लस टू दोनों की फ़ोटो स्टेट कॉपी जो है वहाँ सबमिट करवानी पड़ेगी। इस अगर आपके पास टेंथ और प्लस टू आपकी हिमाचल से है तभी ये आप इसके लिए पात्र उम्मीदवार घोषित होंगे। और टेंथ या प्लस टू के सिवा अगर आपके पास बोनोफाइड है हिमाचल का तो आपको बोनोफाइड जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को मेल करना होगा या उनको बाय हैंड सबमिट करना होगा तीन दिन के अंदर। तो दो कंडीशनें जो है अब हिमा-, हिमाचल की किसी भी job के लिए हिमाचल गवर्नमेंट के द्वारा लगा दी गई है, उसी का पालन जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा किया जा रहा है। इन दो कंडीशनों में से या तो आपके पास पहली कंडीशन में बोनोफाइड हो हिमाचल का, और अगर आपके पास हिमाचल का बोनोफाइड नहीं है, आप हिमाचल के रहने वाले नहीं हैं, किसी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, लेकिन आपने हिमाचल से टेंथ और प्लस टू अपनी पास आउट की है हिमाचल से, चाहे वो किसी भी स्कूल से हो, चाहे वो C B S E board से हो या आई सी एस ई बोर्ड से हो या फिर एच पी बोर्ड के द्वारा हो, तो आपको टेंथ और प्लस टू के सर्टिफिकेट की फ़ोटो स्टेट कॉपी जो है अपने स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर को भेजनी होगी। तो दोनों में से अगर आप एक भी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तभी आपका जो कैंडिडेचर है वो एक्सेप्ट किया जाएगा, अन्यथा उसको स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इसी से रिलेटेड ये अपडेट था। इसके साथ जैसे कुछ और अपडेट्स आएंगे हम लोग आपको अपडेट करवाते रहेंगे। इसके लिए आप हमारे YouTube channel Himindia education के साथ जुड़े रहें। Thank you for watching Himindia education.